आज मैं आपके साथ एक ऐसी पकौड़े की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिनको हम दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं और कितनी क्रिस्पी, कितनी करारे बने सिर्फ एक ही इंग्रेडिएंट से। हम कोई सोडा वगैरह नहीं यूज़ करेंगे। जनरली इस तरह की चीज़ें तो हम मार्केट से ही लेकर आते हैं, लेकिन चलिए आज घर पर बनाते हैं। तो सबसे पहले एक मसाला तैयार कर लेते हैं। वन टेबलस्पून नमक, वन टेबलस्पून अमचूर पाउडर, वन टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबलस्पून धनिया पाउडर, वन फोर्थ टेबलस्पून गरम मसाला, वन टेबलस्पून काला नमक। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बहुत ही चटपटे मसाले बनकर तैयार। इन मसालों को आप स्टोर करके रख सकते हैं। चाट मसाले की जगह इन मसालों को आप यूज़ कर सकते हैं, ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए मसाले तो तैयार हो चुके हैं। अब ले लेते हैं बादाम, यानी कि हमारे यहाँ ना मूंगफली को ना चिनिया बादाम कहते हैं। वैसे किन किन को पता है कि चिनिया बादाम नाम सुना है आप लोगों ने, तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और मैं यहाँ पर दो कटोरी मूंगफली ले रही हूँ। आपको आपके किचन में जो भी मेजरमेंट सही लगता है वो आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक कटोरी ली है और एक बार चेक कर लेते हैं कोई दाने ख़राब तो नहीं है, तो निकाल लेंगे। तो चलिए ये तो हमने साइड कर ली। अब हम ले लेते हैं बेसन। दो कटोरी हमने मूंगफली ली है तो एक कटोरी बेसन लेंगे और जिस कटोरी से मूंगफली मेज़र किया था उसी कटोरी से बेसन भी मेज़रमेंट कर रहे हैं। तो बस इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि जितनी मूंगफली ले उसका आधा आपको बेसन लेना है। अगर एक कप मूंगफली लेते हैं तो हाफ कप बेसन यूज़ करना है। अब यहाँ पे बेसन में हम आधा चम्मच नमक मिला रहे हैं, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हल्दी और थोड़ा सा पानी। पानी एक साथ मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे क्योंकि जो घोल है अगर वो बहुत ज़्यादा मोटा रहा तब भी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी, बहुत पतला हो जाएगा तब भी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो एक साथ पानी मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मिलाएंगे। और जो बैटल की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं हल्की सी थिक है, जैसा हम नॉर्मल पकौड़ा बनाते हैं उससे भी थोड़ी थिक है। चम्मच पे देखिए कितनी अच्छी कोटिंग हुई है। तो बस ऐसी ही थिकनेस हमें चाहिए। पानी आप देख सकते हैं, एक कटोरी हमने बेसन ली थी तो आधे कटोरी से भी कम पानी में ये जो घोल है वो तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो मूंगफली है वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं एक एक दाने पे जो कोटिंग है कितनी अच्छी तरह से सेट हुई है। तो बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे ना कि इसमें ना तो हमने कोई चावल का आटा दिया है ना ही सोडा मिलाया, तो ये क्रिस्पी होगी कैसे? तो ये क्रिस्पी होगी फ्राई करने के तरीके से। कढ़ाई में तेल को पहले अच्छा गर्म होने दीजिए। जैसे ही तेल अच्छा गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे, छोटा छोटा सा पकौड़ा डालेंगे और किसी भी स्पैचुला की हेल्प से बैक साइड से इस तरह कंटिन्यू चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर ही हमें इन्हें कुक होने देना है, फ्राई होने देना है। और जब हम कंटिन्यूसली इस तरह चलाते रहते हैं ना तो जितने भी मूंगफली के दाने हैं वो सब तेल में जाने के बाद अपने आप अलग हो जाते हैं। और गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे, लो फ्लेम पर ही अच्छे से इनको हम कुक होने देंगे तो ये एकदम अंदर तक अच्छा क्रिस्प हो जाता है। पाँच से सात मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो जाते हैं और लो फ्लेम पर ही हमें फ्राई करना, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर हाई फ्लेम पर कुक करेंगे ना तो ये अच्छे से अंदर तक क्रिस्प नहीं होंगे, कच्चे रह जाएंगे। और ये देखिए एक एक दाना कितने अच्छे से एकदम खिला खिला बना है, सभी अलग हो चुके हैं। तो बस इसी तरह से हमें फ्राई करना, ये बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं।
कलर आप देख सकते हैं, बस इसी तरह का कलर हमें रखना है। पाँच से सात मिनट में अंदर तक अच्छे से कुक हो जाते हैं और बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं और जब ये गर्म रहते हैं ना, तभी हम इसमें मसाले मिलाएंगे तो अच्छे से मसालों की कोटिंग होती है। तो एक बॉल में हमने पहले निकाल ली जो भी फ्राई किए थे, उसमें एक चम्मच हमने मसाला मिक्स किया है। आवाज़ आप सुन सकते हैं कितनी अच्छी क्रिस्प बनी है। और इसी तरह से एक बैच और मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तेल जब गर्म हो जाए तो लो कर देंगे फ्लेम को, तब छोटा छोटा सा हम इस तरह से पकौड़ा डालेंगे और बैक साइड से कलछी से कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। आराम से चलाइएगा लेकिन कंटिन्यूस चलाते रहिएगा। तो जो भी दाने हैं वो तेल में जाने के बाद अलग हो जाते हैं और फिर ये तेल में एकदम लो फ्लेम पर पूरा हमें कुक करना है। पाँच से सात मिनट में अच्छे से क्रिस्प हो जाते हैं। और देखिए इसी तरह से हम सारा बैच तैयार कर लेंगे। आपको देख के लग रहा होगा कि एक एक दाना एकदम खिला खिला बना है और ये भी लग रहा होगा कि बनाना बहुत मुश्किल है, लेकिन बनाना मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। एक बार आप ट्राई करके देखिएगा। वैसे तो मार्केट में भी ये मिलती है टेस्टी के नाम से, लेकिन एक बार घर पर बनाकर ट्राई करिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में, आपको मज़ा आ जाएगा खाकर। इवनिंग स्नैक्स में चाय के साथ, और ये खासकर बारिश के मौसम में तो बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में। और ये देखिए कितनी क्रिस्पी बने, मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ, आवाज़ आप सुन सकते हैं कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनी है। और इसमें ना ही हमें चावल के आटे का यूज़ करना पड़ा और ना ही सोडे का, सिर्फ और सिर्फ बेसन में इतनी ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है। तो एक बार ये रेसिपी आप लोग घर पे ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा। अगर बनाते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसे बने हैं। और आप इनको एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, दो महीने के लिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो इस बारिश के मौसम में इस टेस्टी को घर पे बनाकर एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। मैं फिर आपसे मिलती हूँ किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, happy cooking.